प्राइपुर से खबर जहां जीवी के कंपणी ने फिर सक्ती दिखाई है आपको बता दे हरताल पर गए 20 स्वास से कर्मियों को बर्खास कर दिया गया है तो अन्य करमचारियों पर भी गाज गिरेगी आपको बता दे करमचारियों में इसको लेकर आख्रोश है प्राइपुर से इस वक्त की खबर जहां जीवी के कंपणी ने फिर दिखाई सकती हरताल पर गए 20 स्वास से कर्मचारियों को बर्खास किया गया है तो अन्य कर्मचारियों पर गाज गिरेगी कर्मचारियों में आख्रोश है सरकार की तरफ से कुछ विशेश पहल नहीं की जा रही है वही इस खबर पर जद जानकारी कले मेरे सयोगी राहुल पाली चुड़ गए है जी राहुल जीवी के कंपणी ने फिर सकती दिखाई है क्या कुछ अपडेट जी करिस्पा जिस परकार से अंदोलनकारी अपने मांगो को लेकर लगातार पैठे हुए है वहीं उनका आज नवा दिन दसवा दिन है तो कहीं न कहीं जिस परकार से अंदोलनकारी जो अपने मांगो को लेकर लगातार अड़े हुए है करबाम नहीं जा रहा है तो माने तो जब सक हमारी मांग पूरी ने होगी, सब सकते हम लाड़े रहेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ पूरे करमचारी को बर्खास कर दिया जाए, ऐसे तमाम जो मांगो को ले करके बैठे हुए है, तो कहीं न कहीं जो जीवी के कमपणी के द्वारा सक्त कर रवाई की जारी है, और जो अंदोलनकारी के द्वारा अपना रूख अपनाया जा रहा है, तो आने वाले समय में ये देखना होगा है, इस सकता की इस स्थिती बनेगी, क्योंकि प्रदेश की जो स्वास्त वेस्ता है, वो लगता लचन नजार आ रही है, जी करिस्मा. जी, राहुल देखा जाए, एक तरफ जीवी के कमपनी सकत हो गई है, दूसरी तरफ बरखास्तगी के लैटर पहले भी जारी किये गए था, लेकिन करमचारी में अभी भी आकरोश है, और करमचारी अपनी हरताल खतम नहीं कर रहे है, वहीं सरकार की तरफ से इत्ता उदासी कि जारता सिधा भी ने उन्होंने नेत्रदान करके विरोध दर्शे रहा है, तो कहीं ना कि सरकार के द्वारा अभी तक से दूद ले लेनी चाहिए थी, लेकिन अभी तक से सरकार चुपी साधी हुई है, और सिधे जीवी के कमपनी से बात करने पर यहां सामने आ रहा है, पूरे प्रेदेश के स्वासवेस लचर हो रही है, उसके जिम्मेदा सिधे जार पर करमचारी यह को ठारा धीया जार है, क्योंकि कारमचारी अपने अभी तक से कोई सूद नहीं ले जारी है, तो हम अपनी जो आन्दोलन उसे खत्म करने के हमारी मंगों को लिए, ठोड़ा बहुत पहल करना चाहिए जी बिल्कुल तो सरकार की तरफ से कोई विशिश पहल नहीं की जा रही है राहूल बहुत बहुत शुक्री है हम से जुनने के लिए